हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक महान व्यक्ति के बारे में, जिनके बारे में जितना लिखा जाए उतना कम है। आप जब भी इनकी life के बारे में जानने की कोशिश करोगे, आपको हर बार एक नई बात जानने को मिलेगी। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूं, उस महान व्यक्ति का नाम Leonardo Da Vinci है। Leonardo का जन्म पंद्रह अप्रैल चौदह सौ बावन को इटली के एक गांव विंची में हुआ। विंची एक जगह का नाम है। Leonardo एक बास्टर्ड सन थे, यानी अपने पेरेंट्स की नाजायज़ औलाद। इनके पिता ने इनकी माता से शादी नहीं की थी, इसलिए इन्हें कोई सरनेम नहीं मिल पाया। इनके पिता वकील और इनकी माता एक किसान की लड़की थी। Leonardo कभी स्कूल नहीं जा पाए, लेकिन फिर भी ये एक scientist, mathematician, painter, architect, inventor, engineer, writer, harmonist और स्किल्ड मैकेनिस्ट थे। इसके अलावा इन्हें एनाटॉमी, जियोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी, बॉटनी और History का बहुत ज्ञान था। ये सारी नॉलेज उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन व एक्सपेरिमेंट के द्वारा प्राप्त की थी। Leonardo एम्बीडेक्स्ट्रस भी थे, यानी ये दोनों हाथों से लिख सकते थे। और इससे भी हैरानी की बात ये थी कि ये एक टाइम में एक हाथ से लिख सकते थे और दूसरे हाथ से पेंटिंग कर सकते थे। Leonardo मिरर राइटिंग भी किया करते थे। इन्होंने अपनी बहुत सारी किताबें मिरर राइटिंग में ही लिखी हैं, जो उस समय में किसी के द्वारा लिख पाना लगभग असंभव था। किसी को भी अगर इनकी किताब को पढ़ना होता था तो उन्हें इसे मिरर के सामने ले जाके पढ़ना पड़ता था। उन्नीस सौ चौरानवे को बिल गेट्स ने इनकी बुक कोडेक्स हैमर को तीस मिलियन यू एस डॉलर में ख़रीदा था। इस बुक में उन्होंने अपने बहुत सारे इन्वेंशन के बारे में लिखा था। चौदह सौ छियासठ में चौदह साल की उम्र में Leonardo वेरेंकियो स्टूडियो में काम किया करते थे। उस टाइम Leonardo एंड्रिया डेल वेरेंकियो के पास पेंटिंग सीखा करते थे। Leonardo ने फर्स्ट टाइम पाँच अगस्त चौदह सौ तिहत्तर को आर्नो वैली पर पेंटिंग बनाई, बैप्टिज्म ऑफ क्राइस्ट। Leonardo की इस पेंटिंग को देखकर वेरेंकियो ने कसम खाई थी कि वो इसके बाद कभी पेंटिंग नहीं बनाएंगे, क्योंकि लियो की ये पेंटिंग वेरेंकियो की पेंटिंग से कई गुना ज़्यादा बेहतर थी।
चौदह सौ नब्बे में उन्होंने उड़ने वाली मशीन का डिज़ाइन तैयार किया। उन्होंने इसे एरियल स्क्रू नाम दिया। सत्रह साल तक Leonardo मिलान शहर में ही रहे और वहाँ पर उन्होंने दो ऐतिहासिक पेंटिंग बनाई, एक Virgin of the Rocks and the second the Last Supper. The Last Supper का मतलब है the last मील। ये पेंटिंग उन्होंने जीसस को फांसी दिए जाने से पहले जो उन्होंने अपने शिष्यों के साथ अंतिम भोजन किया था उसे दर्शाती है। ये दुनिया की दूसरी सबसे महंगी और खूबसूरत पेंटिंग है। पंद्रह सौ चार में इनके पिता का देहांत हो गया। उन्होंने एनाटॉमी से रिलेटेड भी बहुत सारी किताबें लिखी। उस टाइम में ह्यूमन शरीर के बारे में इतना कोई नहीं जानता था, क्योंकि उस टाइम मानव शरीर पर कोई किताब नहीं लिखी गई थी। Leonardo ने मानव शरीर को समझने के लिए कुल तीस मुर्दों को चीर फाड़ कर उन पर स्टडी की। उन्होंने सबसे ज़्यादा स्टडी ह्यूमन हार्ट पर की थी। इन्होंने ही पहली बार दिल की धमनी के रूप के बारे में पता लगाया था। इनके द्वारा बनाए गए ह्यूमन स्केच इतने साफ और सही होते थे कि उनका प्रयोग एनाटॉमी पढ़ाने के लिए किया जाता था। इन्होंने बहत्तर पेज की एक डायरी कोडेक्स लाइसिस्टर लिखी। इसमें उन्होंने पानी की अलग अलग मोशन के बारे में लिखा। लियो ऐसे पहले इंसान थे जिन्होंने बताया कि आकाश का रंग नीला क्यों होता है। उन्होंने बताया कि हवा सूरज से आने वाली रोशनी को बिखेर देती है और नीला रंग बाकी रंगों के कंपैरिजन में ज़्यादा फैलता है, जिसकी वजह से हमें आकाश नीला दिखाई देता है। Leonardo अपनी पेंटिंग्स के लिए दुनिया भर में मशहूर थे। अगर उन्हें किसी इंसान की पेंटिंग बनानी होती थी तो वो पूरा दिन उस इंसान के पीछे घूमते थे ताकि उनका चेहरा उन्हें अच्छे से याद हो जाए। वो कहते थे कि किसी भी चित्रकार को एक आईने की तरह होना चाहिए। Leonardo पूरी दुनिया में अपनी mona lisa पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं। mona lisa दुनिया की सबसे खूबसूरत और महंगी पेंटिंग में है। mona lisa को बनाने के लिए उन्होंने फुमातो टेक्निक का प्रयोग किया था। इस टेक्निक में कोई भी पेंटिंग बिना आउटलाइन के बनाई जाती है। mona lisa को इन्होंने पंद्रह सौ तीन में बनाना शुरू किया और पंद्रह सौ उन्नीस तक भी ये पेंटिंग पूरी नहीं हो पाई थी। इस पेंटिंग को बनाने में उन्हें सोलह साल लगे। mona lisa के होंठ बनाने में लियो को बारह साल लगे।
mona lisa painting आज भी दुनिया के लिए एक पहेली है। पाँच सौ साल से इस पेंटिंग पर रिसर्च चल रही है। mona lisa का इटैलिक में मीनिंग होता है मोना यानी कि माई, लीजा यानी कि lady, Mona Lisa my lady. कुछ रिसर्चर का मानना है कि इस पेंटिंग में जो लेडी है वो खुद Leonardo है, लेकिन कुछ साल पहले एक खत मिला जो Leonardo के फ्रेंड फ्रांसेस्को डेल जियोकोंडो ने लियो को लिखा था। उन्होंने लियो को अपनी वाइफ लीजा जियोकोंडो की पेंटिंग बनाने के लिए बोला था, लेकिन ये पेंटिंग लीजा जियोकोंडो से बिल्कुल अलग है। इस पेंटिंग को बनाने के लिए उन्होंने बाल से भी पतले ब्रश का प्रयोग किया था। उन्होंने इस पेंटिंग को कागज़ पर नहीं बल्कि लकड़ी के टुकड़े पर बनाया है, क्योंकि लीजा की पेंटिंग बहुत छोटी है और उस समय के चित्रकारों का मानना था कि छोटी पेंटिंग्स लकड़ी पर अच्छी बनती है। इस पेंटिंग में mona lisa के होंठ सबसे ज़्यादा रहस्यमयी हैं, क्योंकि उनकी स्माइल थोड़ी थोड़ी देर में बदलती रहती है। पहली बार जब आप इस पेंटिंग को देखोगे तो आपको लगेगा mona lisa हंस रही है, लेकिन उसके कुछ ही समय बाद जब दोबारा आप इस पेंटिंग को देखोगे तो mona lisa की स्माइल गायब होती हुई नजर आएगी। डच रिसर्चर का मानना है कि mona lisa तिरासी परसेंट हैप्पी, नौ परसेंट डिस्कस्टिंग, छः परसेंट डरी हुई, दो परसेंट एंग्री और एक परसेंट न्यूट्रल है। लेकिन वहीं कुछ रिसर्चर का मानना है कि mona lisa की स्माइल नहीं बदलती, बल्कि हमारा माइंडसेट बदलता है और हम उस पेंटिंग को जैसा देखना चाहते हैं वो पेंटिंग हमें वैसी ही नज़र आती है। mona lisa की आईब्रोज नहीं है। कुछ रिसर्चर का कहना है कि समय बीतते के साथ साथ mona lisa की आईब्रो गायब होती चली गई। कुछ रिसर्चर का ये भी मानना है कि इस पेंटिंग के पीछे एक hidden message है। जब इस पेंटिंग की अलग अलग लेयर निकाली गई तब इस पेंटिंग में कुछ लेटर दिखाई दिए जो इटालियन भाषा में लिखे थे, ला रिस्पोस्ता सी त्रोवा की, यानी आंसर is here. यह पेंटिंग पेरिस के लूव म्यूजियम में रखी गई है। mona lisa की एक और जुड़वा पेंटिंग भी है जिसे लियो के ही स्टूडेंट फ्रांसेस्को मेल्जी ने बनाया था, लेकिन mona lisa का पूरा राज आज तक कोई नहीं जान पाया है। Leonardo अपने आखिरी समय में क्लाउज नाम की जगह पर रहा करते थे और वहीं पर पंद्रह सौ उन्नीस में सतासठ साल की उम्र में उनका निधन हो गया और उनके अंतिम शब्द थे, मैंने भगवान और इंसानियत के को नाराज़ किया है। मैंने अपनी ज़िंदगी का जितना सदुपयोग कर सकता था उतना सदुपयोग नहीं कर पाया। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.